Hello Friends, Welcome to my channel Reefa Creation आज मैंने सेजवान सॉस बनाया है ये सॉस बहुत ही टेस्टी लगता है आप इसे समोसे या मोमुज के साथ खा सकते हैं तो चलिए अब हुई से बनाना सुरू करते हैं सेजवान सॉस बनाने के लिए मैंने लिए हैं 1 कप लेसन फो टेवल स्पून जिंजर वाइट विनेगर रेट चिली सॉस सोया सॉस और इसके लाव मैंने 10-12 सुखी लाल मिर्च लिये है जिसे हम पानी में बॉयल कर लेंगे अच्छे से सॉफ्ट होने तक तो मैंने एक वर्तन में पानी गरम होने के लिए रख दिया है कैसान करके अब इसमें सारे मिर्ची के डंठन लिकाल कर हम इसे गरम बॉयल होने के देंगे 5 मिनट के लिए जिब ये सॉफ्ट हो जाएगा फिर हम इसे निकालने के पानी में से आप इसके जगह तीखे वाली लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको तीखा ज्यादा पसंद है तो कि तो देखिए हमारे मिर्ची में अच्छे से उबाल आ चुका है और यह सॉफ्ट भी हो चुका है अब हम इसे एक बरतन में ठंडे पानी में पांच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे जब यह अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर हम इसे मिक्सी में पीस कर इसका पेस्ट बना लेंगे कणाई में टूटे वल्श्पून आयल डाला है सद रिफाइन ऑल कर यूज किया है मैंने है मैं अ हमें कदू कर सब्सकीा हुआ elo Rubin यह नहीं रही हूँ कि हैं आ इसे जपया है व्यस्ट कर और इसका चरादाना है में है यह ज्यादा पकेगा तो फिर इसका टेस्ट खड़ाब हो जाकता है इसलिए यह द्यान में रखना है कि इसे ज्यादा हमें फ्राई नहीं करना है लगातार फ्राई करते रहना है हमें से कलर इसका बिल्कुल चेंज़ है बृञश नहीं हो ना चाहिए है तो हमारा गार्लिक फ्राई हो चुका है अब इसमें कद्दू कस्किया हुँआ जिनिजर डाल कि अरब इससे नहीं दो यह पूंत आखे पूंत यहाँ आखे से सबाज़ का ला को पूंतों importante तो हमारा जिंजर कार्लिक अच्छे से फ्राई हो चुका है देखिए फ्रेंड्स अब हम इसमें वन टेबल स्पून चिली डालेंगे ग्रीन चिली फ्रेंड्स ही ऑप्सनल है अगर आपको ज्यादा तीखा पसंद है तो आप डाल सकते हैं और वर्ना आप इसे स्किप कर दीज अब इसमें वन टेबल स्पून जनाओ सोया सॉस डालना है हमें अब वन टेबल स्पून चिली सॉस डालेंगे रेड चिली सॉस का यूज करना है हमें कि इन्वानी फ्रेंट्स बहुत ही टेस्टी बनता है यह चटनी और मोमोच के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट अब इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है अब इसमें वन टेबल स्पून विनेगर डालना है और इसे फटा फट फ्राई करना है फिर से अब इसमें जो चेली पेस्ट है वो मैं इसमें डाल दे रही हूं और इसे तेल छोड़ने तक हमें पकाना है इसे अच्छे से फ्राई करना है इसे मैंने वन टेबल स्पून नमक डाला है इसमें फ्रेंडस लें नमक के मातरा अपने स्वादयनों साय रही रखेगा क्योंकि तो यह जादा नमकीन हो सकता है इसलिए आप स्वाधन इसा नमक डाले अब इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है तो देखिए हमारे जो सेजवान सोसे उसमे अच्छे से तेल छोड़ दिया है और अच्छे से फ्राई हो चुका है अब मैंने जो चिली जिस पानी में उबाला तो वह पानी मैंने बचा कर रखा था उसी पानी को इसमें डालना है हमें देखिए इसमें से तेल अलग-अलग दिखने लगा है अब हम इसमें पानी डाल देंगे पानी डालकर इसे लो फ्लेम पर कम से कम 10 मिनट के लिए हमें पकाना है जब यह अच्छे से बच जाएगा फिर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे तो देखिए हमारे सेजवान सॉस में अच्छे से उबाल आ चुका है फ्रेंड्स हमारे सेजवान सॉस बनकर रेडी हो चुका है यह देखिए कितना अच्छा दिख रहा है यह फ्रेंट्स अगर आपको मेरी सिजवान सौस की रेशिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरे वीडियो को प्लीज लाच तक देखेगा धनेवाद दोश्तों